आज की इस वीडियो में हम जनवरी से लेकर अगस्त तक सभी important days की थीम को कवर करेंगे। डायरेक्ट एक प्रश्न आपकी परीक्षा में थीम से रिलेटेड पूछा जाता है, तो आज की इस वीडियो में हम सिर्फ उन्हीं डेज को कवर करेंगे जिन पर डेडिकेटेड थीम है। मतलब कि आज की इस वीडियो में हमारा फोकस उन्हीं डेज पर होगा जिन पर थीम है, जिनकी थीम एग्जाम में पूछी जाती है। तो आपकी परीक्षा में थीम से रिलेटेड ऐसे ही सवाल पूछा जाता है, वहाँ पर डे दिया होता है और आपसे उसकी थीम पूछ ली जाती है। जैसे कि विश्व जनसंख्या दिवस की थीम क्या है या युवा दिवस की थीम क्या है, आपको डे दिया होगा और उसकी थीम पूछी जाएगी। और सबसे पहले देखते हैं जनवरी का महीना। तो इसी प्रकार हम जनवरी, फरवरी से लेकर अगस्त तक जितने भी important days की थीम है सभी को कवर करेंगे। तो जनवरी से शुरुआत करते हैं। तो पहला इम्पोर्टेंट डे है प्रवासी भारतीय दिवस। ये हर वर्ष 9 जनवरी को मनाया जाता है। तो 9 जनवरी के दिन ही 1915 में महात्मा गांधी जी के दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आने की याद में यह प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो इस वर्ष 2021 में प्रवासी भारतीय दिवस की थीम क्या थी? तो कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत, ये इस वर्ष की थीम थी, याद रखिएगा। अगला दिवस देखते हैं नेशनल यूथ डे, यानी कि राष्ट्रीय युवा दिवस। तो ये हर वर्ष 12 जनवरी को मनाया जाता है, क्योंकि 12 जनवरी को ही स्वामी विवेकानंद जी की जयंती है। तो उसी के अवसर पर राष्ट्रीय युवा दिवस हर वर्ष 12 जनवरी को मनाया जाता है। तो इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Channelising youth power for nation building. तो ये इस वर्ष की थीम थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्या थी? Channelising youth power for nation building. आगे देखते हैं इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। ये हर वर्ष 24 जनवरी को मनाया जाता है। इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Recover and revitalise education for the COVID nineteen generation. ये इस वर्ष इसकी थीम थी, कोविड नाइन्टीन जनरेशन से याद रखिएगा। तो अगला दिवस है नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस। ये हर वर्ष 25 जनवरी को मनाया जाता है, गणतंत्र दिवस से एक दिन पहले, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना इसी दिन 25 जनवरी को ही की गई थी, इसीलिए हर वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Making our voters empowered, vigilant, safe and informed. ये इस वर्ष इसकी थीम थी, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मतदाता दिवस की थीम पूछी जाती है। अब आगे देखते हैं।
तो 25 जनवरी के बाद देखते हैं 26 जनवरी। तो 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस भी मनाया जाता है और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस भी मनाया जाता है, यानी कि इंटरनेशनल कस्टम्स डे, ये भी 26 जनवरी को ही मनाया जाता है। तो इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस की थीम क्या थी? तो customs bolstering recovery renewal and resilience for a sustainable supply chain, ये इस वर्ष की थीम थी, याद रखिएगा, सस्टेनेबल सप्लाई चेन। अगला इंपॉर्टेंट डे कौन सा है? वर्ल्ड लेप्रोसी डे, यानी कि विश्व कुष्ठ दिवस, जिसे हम कोढ़ कहते हैं, कुष्ठ को। तो ये हर वर्ष 31 जनवरी को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Beat leprosy and stigma and advocate for mental wellbeing, ये इस वर्ष इसकी थीम थी, याद रखिएगा, बीट लेप्रोसी से याद रखिएगा। अब हम आगे देखते हैं। तो जनवरी महीने की सभी इम्पोर्टेंट थीम हमने पढ़ ली। अब हम फरवरी महीने की सभी इम्पोर्टेंट थीम को पढ़ते हैं। तो फरवरी महीने की सिर्फ चार ही इम्पोर्टेंट थीम हैं जो आपको याद रखनी है। पहली है 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड वेटलैंड डे 2 फरवरी को मनाया जाता है। तो मैंने रामसर स्थल वाली वीडियो में आपको बताया था कि 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है, उसमें मैंने सभी रामसर स्थल कवर किए थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो इंडियन ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देख लेना, उसमें मैंने सभी इंडिया के वेटलैंड्स को कवर किया था। उसके बाद हम देखते हैं कि 2 फरवरी को वेटलैंड डे मनाया जाता है, तो इसकी थीम क्या थी इस वर्ष? तो वेटलैंड्स एंड वाटर, यानी कि आर्द्र भूमि और जल, ये इस वर्ष की थीम थी, याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड कैंसर डे, ये 4 फरवरी को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम थी I am and I will, important है, ज़रूर याद रखिएगा कि विश्व कैंसर दिवस की थीम क्या थी इस वर्ष, I am and I will. उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड रेडियो डे, ये 13 फरवरी को मनाया जाता है। तो इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? न्यू वर्ल्ड न्यू रेडियो, ये इस वर्ष इसकी थीम थी। आपसे पूछा जाएगा कि 2021 में विश्व रेडियो दिवस की थीम क्या थी, तो आपको पता होना चाहिए न्यू वर्ल्ड न्यू रेडियो। तो अगला इम्पोर्टेंट डे है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, यानी कि नेशनल साइंस डे, ये हर वर्ष 28 फरवरी को मनाया जाता है। इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? फ्यूचर ऑफ एसटीआई, यानी कि science, technology and innovation, impacts on education, skills and work, यानी कि साइंस का इम्पैक्ट क्या है एजुकेशन पर, स्किल पर और वर्क पर, ये इस वर्ष की थीम थी, याद रखिएगा, नेशनल साइंस डे की थीम। तो फरवरी के बाद अब हम आते हैं मार्च पर।
तो सबसे पहले देखते हैं तीन मार्च। तो तीन मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है, विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Forest and livelihoods sustaining people and planet. ये इस वर्ष इसकी थीम थी। याद रखिएगा, सस्टेनिंग पीपल एंड प्लेनेट ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे की थीम थी इस वर्ष। उसके बाद देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। ये तो आपको पता ही होगा, हर वर्ष आठ मार्च को मनाया जाता है इंटरनेशनल वुमेन डे। इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. ये इस वर्ष इसकी थीम थी। तो कोविड नाइन्टीन की बहुत सी थीम है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन से पूरी दुनिया ही परेशान है, तो इससे रिलेटेड बहुत सी थीम है, याद रखिए। अगला इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, यानी कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस। ये हर वर्ष पंद्रह मार्च को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन। तो प्लास्टिक पॉल्यूशन बहुत बड़ी समस्या है आधुनिक युग की, तो इसी से रिलेटेड इसकी थीम है टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन, याद रखिएगा। तो अगला महत्वपूर्ण दिवस है विश्व गोरैया दिवस, वर्ल्ड स्पैरो डे। ये हर वर्ष 20 मार्च को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? आई लव स्पैरो। याद रखिएगा, जब आपसे पूछा जाए कि विश्व गौरैया दिवस की थीम क्या है 2021 की, तो ये है आई लव स्पैरो। अगला इंपॉर्टेंट डे है विश्व जल दिवस, वर्ल्ड वाटर डे। ये हर वर्ष 22 मार्च को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम है वैल्यूइंग वाटर। क्या है? वैल्यूइंग वाटर। उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे, यानी कि वर्ल्ड टीबी डे, विश्व क्षय रोग दिवस। ये हर वर्ष 24 मार्च को मनाया जाता है और इस वर्ष वर्ल्ड टीबी डे की थीम क्या थी? द क्लॉक इज टिकिंग. याद रखिएगा, क्या है वर्ल्ड टीबी डे की theme? The clock is ticking. अब आगे देखते हैं। तो मार्च के बाद अब हम आते हैं अप्रैल में। अप्रैल में भी आपको सिर्फ चार ही थीम याद रखनी है, यही इंपॉर्टेंट है, इन्हीं से पूछा जाएगा। तो सबसे पहले है वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस। ये हर वर्ष सात अप्रैल को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Building a fairer healthier world for everyone. ये इस वर्ष इसकी थीम थी। उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड हेरिटेज डे, यानी कि विश्व विरासत दिवस। ये हर वर्ष 18 अप्रैल को मनाया जाता है और इस वर्ष विश्व विरासत दिवस की थीम क्या थी? कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर्स। क्या थी? कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर्स। तो आगे है वर्ल्ड अर्थ डे, विश्व पृथ्वी दिवस, ये हर वर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है और 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। तो इस वर्ष 22 अप्रैल को यानी कि विश्व पृथ्वी दिवस की थीम क्या थी? रिस्टोर आवर अर्थ, ये इस वर्ष की थीम थी, याद रखिएगा, रिस्टोर आवर अर्थ। उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड मलेरिया डे, विश्व मलेरिया दिवस, यह हर वर्ष 25 अप्रैल को मनाया जाता है और इस साल इसकी थीम थी reaching the zero malaria target, reaching the zero malaria target, ये इस वर्ष की विश्व मलेरिया दिवस की थीम। तो अप्रैल के बाद अब हम आते हैं मई में। तो शुरुआत करते हैं 3 मई से। 3 मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे मनाया जाता है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। तो बताइए इस वर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंकिंग क्या थी? मैंने आपको इंडेक्स एंड रैंकिंग वाली वीडियो में बताया था, ट्रिक से बताया था। बताइए भारत की रैंकिंग क्या थी, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो अब हम देखते हैं कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की थीम क्या थी इस वर्ष। तो information as a public good, ये इस वर्ष की थीम थी, याद रखिएगा, information as a public good. उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड अस्थमा डे, विश्व अस्थमा दिवस, ये हर साल 4 मई को मनाया जाता है। इस वर्ष इसकी थीम थी अनकवरिंग अस्थमा मिसकंसेप्शन, ये इस वर्ष इसकी थीम थी। क्या थी? अनकवरिंग अस्थमा मिसकंसेप्शन। उसके बाद देखते हैं international day of midwife, midwife यानी कि दाई। तो इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? यह हर वर्ष 5 मई को मनाया जाता है, इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ। और इस वर्ष इसकी थीम थी follow the data invest in midwives, ये इस वर्ष इसकी थीम थी। क्या थी? Follow the data invest in midwives, ये इस वर्ष की थीम है, याद रखिएगा और इम्पोर्टेंट है। उसके बाद देखते हैं आगे, 8 मई को वर्ल्ड रेड क्रॉस डे मनाया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। कब मनाया जाता है? 8 मई को, विश्व रेड क्रॉस दिवस। और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? टुगेदर वी आर अनस्टॉपेबल। क्या थी? Together we are unstoppable. तो अगला इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, इंपॉर्टेंट है, यह हर वर्ष 22 मई को मनाया जाता है। और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? We are part of the solution. क्या थी theme? We are part of the solution. तो आगे है 31 मई को मनाया जाता है विश्व तंबाकू निषेध दिवस। तो इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? कमिट टू क्विट। क्या थी? कमिट टू क्विट, ये इस वर्ष की थीम है विश्व तंबाकू निषेध दिवस की, याद रखिएगा। तो मई के बाद अब हम आते हैं जून में।
तो जून में भी आपको सिर्फ चार ही थीम याद रखनी है, यही इंपॉर्टेंट है। तो शुरुआत करते हैं पाँच जून से। तो पाँच जून को आपको पता ही होगा विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। तो इस वर्ष वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की थीम क्या थी? री इमेजिन, रिक्रिएट और रिस्टोर, याद रखिएगा। और मैं आपको बता दूं कि विश्व पर्यावरण दिवस की हर वर्ष कोई ना कोई देश मेज़बानी करता है। इस वर्ष कौन सा देश होस्ट था? तो पाकिस्तान। उसी ने ये थीम दी थी री इमेजिन, रिक्रिएट और रिस्टोर, याद रखिएगा। और मैं आपको बता दूं कि इस पर्यावरण दिवस पर यूएन द्वारा UN decade on ecosystem restoration 2021 से लेकर 2030 तक की शुरुआत की गई है और जिसकी थीम उन्होंने रखी है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। तो ये भी विश्व पर्यावरण दिवस की थीम है, यूएन द्वारा रखी गई है, याद रखिएगा। उसके बाद देखते हैं विश्व महासागर दिवस, वर्ल्ड ओशियन डे। तो ये हर वर्ष 8 जून को मनाया जाता है और इस वर्ष वर्ल्ड ओशियन डे का थीम क्या था? The ocean life and livelihoods. क्या था? The ocean life and livelihood, याद रखिएगा। उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड रिफ्यूजी डे, विश्व शरणार्थी दिवस, जो कि 20 जून को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम थी together we heal learn and shine. क्या थी? Together we heal learn and shine. आप इसको ध्यान से सुनते रहिए, जब आप इसको एक बार पढ़ लेंगे तो आपको ये खुद ही याद हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। ये तो आपको पता ही होगा, हर वर्ष कब मनाया जाता है? 21 जून को। तो इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? योगा फॉर वेलबींग या वेलनेस। क्या थी? योगा फॉर वेलबींग, याद रखिएगा। तो जून के बाद अब हम आते हैं जुलाई में। तो 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाता है, विश्व जनसंख्या दिवस। तो इस वर्ष विश्व जनसंख्या दिवस की थीम क्या थी? The impact of the COVID nineteen pandemic on fertility. क्या थी? The impact of the COVID nineteen pandemic on fertility, याद रखिएगा। उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये 28 जुलाई को मनाया जाता है, विश्व हेपेटाइटिस दिवस। और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? हेपेटाइटिस कांट वेट। क्या थी? हेपेटाइटिस कांट वेट, याद रखिएगा। तो आगे है इंटरनेशनल टाइगर डे, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। ये हर वर्ष 29 जुलाई को मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। तो मैंने भारत के जितने भी टाइगर रिजर्व हैं उन पर वीडियो बना रखी है, अगर आप चाहें तो इंडियन ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस की थीम क्या थी? Their survival is in our hands. क्या थी? Their survival is in our hands. ये इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस की थीम थी, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
तो जुलाई के बाद अब हम आते हैं अगस्त में। तो अभी तक अगस्त में ये दो ही थीम इम्पोर्टेंट है। पहला है विश्व स्तनपान सप्ताह, जो कि एक से लेकर सात अगस्त तक मनाया गया, मतलब कि अगस्त के पहले सप्ताह में। इसे वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक के तौर पर मनाया गया। और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Protect breast feeding a shared responsibility. ये इस वर्ष की थीम है, याद रखिएगा, protect breast feeding a shared responsibility, ये इस वर्ष की थीम है विश्व स्तनपान सप्ताह की। उसके बाद देखते हैं बारह अगस्त। तो बारह अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया, इंटरनेशनल यूथ डे। तो इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? Transforming food systems, youth innovation for human and planetary health. याद रखिएगा, ये इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम थी, transforming food systems, youth innovation for human and planetary health. तो आज की ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।